भारस के शश्वी पर्धान मंत्री आजणी नरंदर्भाई जी मोदी और हमारे नौ देरवाची त्रास्ती अध्यक्ष श्रिमान जगत्प्रकाश जी नढधा निवर्तमान अध्यक्ष श्रिमान अमित्भाई शाह त्रधे अड़वाने जी त्रधे जोशी जी और पुर्व राश्चिय अध्यक्ष स्रिमान नितिन जिगट करी और यहां मौजूद मेरे सभी कारगरता बहनों यों भाईयों। आज हमारे जिगट पकाफ जी नड़ा हम लोगों के अध्यक्ष नर्वाचित हुए हैं। सबसे पहले तो मैं यह सुभकामना देना शाहता हूँ कि नड़ा जी आपके नेत्रत में भारती जन्ता पार्टी कारगिल से लेकर कंड्या कुमारी तक जितने भी राज्य आते हैं सभी राज्यों में भारती जन्ता पार्टी की विजय पता का फाराने में काम्याबी हासिल कर इसके लिए मैं आपको अपनी तरफ से हार्दिक शुक्राम नहीं देता हूँ और मित्रों आप जानते हैं भारती जनता पारटी को भारत की राइदीत में जो आज यह उचाई हासिल की है आप जैसे नहस्वारती कारकरताओं ने अथक परिस्तरम करके पसीना भी बहाया है आपने अपने जिस्म का खून बहाया है उसके परिणाम सरूप आज हमारी यह भारती जनता पारटी भारत के राजनेटिक छिटिक पर सूरच की तरह चमक रही है आदनी अटल जी आदनी अड़वानी जी डाक्टर जोशी जी ठाकरे जी जैसे हमारे बहुत सारे दिगज रास्ति अध्यक्ष रहें जिन्होंने लगातार भारती जनता पारटी को इस भारत की राजनीट में उचाई देने का काम किया है मैं सारे पूरवरास्ति अध्यक्षों का नाम इस समय नहीं ले सकना हूँ लेकिन सारे अध्यक्षों ने अपनी भूमिका किसी न किसी रूप में निभाई है और मुझे याद है कि प्रारंब से ही हमारा भारती जनता पारटी का कारकरता यह स्वपन देख रहा था कि कब वह च्छाना आएगा जब हमारी भारती जनता पारटी को केंदर में अस्पष्ट भहुमत के साथ सरकार बनाने का उतर मिलेगा 1292 का वह समय आया जबकि आदर्णी अटल विहारी बाग पेई जी के नेत्रत में भारती जनता पारटी भारत की संसत की सिंगल लार्जस पारटी बनकर जो खड़ी हुई थी थोड़े समय के लिए सरकार बनी थी लेकिन वह सरकार नहीं चल पाई 1298 में फिर से सिंगल लार्जस पारटी के रूप में इमर्जी होकर भारती जनता पारटी आई और आपने देखा कि आदर नियतल यहारी बाट पेई जी के नेतर तुम्हें छे वरसों तक इस देश में हम लोगों ने तरकार चलाई उसके बाद हमारे कारकरता की यह ख्वाईश थी कि हमारी पारटी केवल भारत की संसद की सिंगल नार्जस पारटी ही नहीं बननी चाहिए बलकि भारती जनता पारटी का हम वह च्छन देखना चाहते हैं जबकि भारत की संसद में उसे असपश्ट वहुमत हाथी लो 2013 का वह समय आ गया और आपने देखा 2013 में देश का जनमानस यदि किसी को प्रधानवंत्री के रूप में देखना चाहता था तो आज कि हमारे प्रधानवंत्री नरंदर भाई मोदी को भारत के प्रधानवंत्री के रूप में देखना चाहता था जन्ता की नब्ज को पहचानते हुए भारती जन्ता पार्टी ने 2014 के चुनाव में दरंदर भाई मोदी को प्रधान मंत्री के उमिरवार के रूप में पेश किया मैं जानता हूँ कि हमारी पार्टी के भी बहुत सारे दिगज नेता ये कहते थे हम सवा 200 सीटें जीच सकते हैं 2500 सीटों पर हम भी ये प्रात्त कर सकते हैं बिरला ही ऐसा कोई कार करता रहा हो जिसने ये कहा हो कि हमको 2016 के चुनाव में हमको असपश्ट बहुत हाथिल होगा लेकिन हमारे आज के प्रधान मंतरी नरंदर भाई मोदी का ऐसा करिस्पाई नित्रत था बहनों भाईयो कि आपने देखा कि पहली बार आजार भारत के इतिहास में किसी गैर कांग्रेस राजनितिक पार्टी ने भारत की संसद में नरंद्रभाई मोदी के नित्रत में स्पस्ट वहुमत हातिल करके सरकार बनाने वे काम्यावी हातिल की पांच वरसों तक कैसी हमारी सरकार चली है इस संबंध में किसी से कूछने की कोई जरूरत नहीं है पांच वरसों तक सरकार चली उसी भी हमारे अमित भाई साह 2016 में भारती जन्ता पार्टी के रास्ति अध्यक्ष बने और अमित भाई जी शाह मैं आपको भी बढ़ाई देना चाहता हूँ आपके नेत्रत में लगातार पांच वरसों तक जिस तरीके से पार्टी ने काम किया है जिस तरीके से आपने पार्टी को भारत की राज़ीत में उशाई दी है वह अब विस्माडी रहेगा उसे कभी कोई भूल नहीं सकता और आपने रेखा कि 2019 का शुनाल जिसमें की यदि 2014 हमें 282 सीटों पर हमको विजय प्राप्त हुई थी तो इसी हमारे प्रधान मंतरी नरंदर भाई मोदी के नेत्रुत में थ्री नाक थ्री तीन सो तीन चीटों पर भारती जनता पार्टी को भी एफ प्राप्त हुई है लगातार भारती जनता पार्टी आजे बढ़ती जा रही है बेहनों भाईयों और जनफ एक शाओं के अनरूप हमारी सरकार इस तो मैं काम कर रही है मुझे पूरा विस्वास है जिस जेपी नगधा जी को हम लोगों ने चुना है वो हमारे और आप के बीच के हैं वरसों से मैं जानता हूँ लगातार आराम कार करता के रूप में उन्होंने काम किया है उन्होंने भी अपने जिस्प का पसीना बहाया है जहां तक उनके सुभाव का प्रस्ण है हर कार करता यह कहता है कि हमारे आज के रास्त्री अध्यक्ष त्री जेपी नगधा जी मृद्भाशी हैं बहुत ही मिलंसार है और साती मिलंसार ही ने कुसल वक्ता भी है लेकिन निर्णे लेने की जहां पर आवश्यक्ता होती है द्रिहता से निर्णे लेने में भी हमारे जेपी नड़ा नहीं चूपते है ऐसे जेपी नड़ा जी इस बार हमारे भारती जनतापार्टी के रास्ती अध्यक्ष बने मैं आप सबसे यह नोद करना शाहता हूँ कि बहनों भाईयों यहीं से नहीं वहां से भी आपकी तरफ से भी एक बार हाथ उठाकर तालियां बजाकर जेपी नड़ा जी को हारदी का विनंदन किया जाना चाहिए और मुझे पूरा विस्वास है कि जेपी नड़ा जी के नेत्रत में भारती जनतापार्टी निरंतर आगे बढ़ेगी और इस बार तो मोदी जी के नेत्रत में हमने 303 सीटें प्राप्त की हैं आगे का लक्ष मैं जानता हूँ कि इससे भी बड़ा हासिल करने में नड़ा जी को विजय प्राप्त होगी इनी सब्दों के साथ मैं पुनह अपनी तरफ से और आप सभी बहनों भाईयों की तरफ से जेपी नड़ा जी का हारदिक अभिनंदन करता हूँ उन्हें मैं अपनी तहे दिल हारदिक शुब कामनाएं देते हुए अपना निवेदन समाप्त करता हूँ